नमस्ते विद्यार्थी मित्रो पी ए नमर सी हाई स्कूल ना ए लर्निंग क्लासिस मा आपनों स्वागत छे आजे हूं तमारी समक्ष धोरन दस गुजराते विशय मा पाठ क्रमांक अधार लगुकावियोनी समझुती आपिश जेना कवी छे शेखादम आबुवाला हर्षत त अने धीरो परिक आ लगुकावियोनों साहित्य प्रकार छे दूहा मुक्तक अने हाईकू कवी चोट अने लागव थी तेमाज सब्दनी चमत क्रुती साधी चोट दार शब्दों मा अमुल्य वात वणी देचे तेवा लगुकावियोना स्वरुपोनी माहिती लगुकाविय द्वारा मेडविये सवप्रथम लगुकावियोना स्वरुपोनों टूकमा परिचय मेडविये तेमा प्रथम छे दूहा दूहानी माहिते मिडविये तो लोक साहित्यमा दूहानू विशिस्ट स्थान छे दूहानू स्वरुप बे लिटीनू होई छे परंतु जीवन भाव सचोट रिते प्रगट करतू होई छे दूहानी दुनिया संसार जीटली विशाड छे संसार ना तमाम भाव समेद नो दूहामा पडगाय छे एटले के बे लिटी ना दूहामा द्रिश्टांतो द्वारा विचारों लागणियों अने भावों एवी रिते रजु थाय छे के त क्यार बाद बिजो साहित्य प्रकार छे मुक्तक, मुक्तक एटले मोती, मोती मा रहेला केटला गून मुक्तक मा पण होई छे, जेमके मोती नानू होई, सुन्दर होई अने कीमती होई, तेज रिते मुक्तक पण ओछा शब्दों मा लखायू होई, भावनी रिते सुन्दर ह अने विचारनी रिते कीमती होए। सामाने रिते मुक्तक बेके चार पंगतीनू होई छे। त्यार बाद त्रीजो साहेते प्रकार छे हाईकू। जापान माथी आवेलो आक आवे प्रकार लागोमा गुणू कही जतो होई छे। सबदार्थ करता भावार्थनू विशेस महत्व जोवा मड़तू होई छे। हाईकूने सत्तर आक्षर पण कहे छे। एटले के पांच, सात, पांच, एम सत्तर आक्षर नी त्रण पंगती तेमा होई छे। एक चमकारानी जेम तेमा चित्र खडू थतू होई छे। तो आरी ते लगुकावेओना त्रण स्वरूपो दूहा, मुक्तक अने हाईकू तेनी समझूती आपणे मिडवी तो तेमा थी पन तूंक जवाबी प्रश्नों पुछाई शके छे। हवे सवप्रथम आपणे दूहानी समझूती मिडवी तो प्रथम दूहाचे कडवा होई लिम्बडा पण सीतड एनी छाई, बांधव होई अबोलडा तोय पोतानी बाय। प्रथम दूहामा लिम्बडानू द्रस्टांत आपवामा आवियू छे। लिम्बडो भले कडवो होई पण एनी छाया शीतड ठंडी होई छे। एटले के ठाकीने आवेल मनूश्य के पसु पक्षी तेनी छायामा बेसी राहत के ठंडक अनुभवे छे। तेज रिते भायो वचे अबोला थया होई तो पन खरा समय ए पड़के उभा रहे छे। आपणी साथे होई छे। बिजू छे जे जन पामे पुर्णता ते कदी न फूलाए। पूरो घट छलकाए नहीं अधुरो घट छलकाए। आदुहामा कह्यू छे के गडो पूरे पूरो भरेलो होई तो ते छलकातो नथी अधुरो ज छलकाए छे। एटले अहीं पूर्ण घडा द्वारा कहवा मागे छे के जे व्यक्ती पूर्णता पामे होई छे जे नामा संपूर्ण ग्यान होई छे ते कदी फूलातो नथी घमंड करतो नथी। तेने पूताना ज्यान वैभवनू जराय अभिमान होतु नथी। व्यक्ती जेम महान बने विकास करे कशुक पामे त्यारेते वधू नम्र अने सज्जन बनती होई छे। पोतानी प्रगतीनू अभिमान नथी करता। हवे मुक्तकनी समझूती मिडवता पहला मुक्तकना जे कवी छे शेखादम आबुवाला तेनों परिचय मिडविये। शेखादम मुल्ला सुझावु दिन आबुवालानों जन्म तारिक 15.1939 रोज अमदावादमा थयो हतो। तेयों केटलोक समय पश्चिम जर्मनीमा रया। वईस ओफ जर्मनीमा हेंदूस्तान रेडियो विभागनू हिंदी उर्दू सर्विसनू संचालन करियू। गुजराती गजलना विकासमा मुशायरा प्रवृत्ती द्वारा तेमने नोंद पात्र प्रदान करियू छे। सरण बोलचालनी भाषामा लखायली एमनी गजलो खुबज लोग प्रिय बनी छे। चांदनी सोनेरी लट तेमना गजल संग्रहो छे। खुर्सी तेमनों कटाक्षनों कावे संग्रह छे। हवे मुक्तकनी समझूती मिडविये अमने नाखो जिन्दगीनी आगमा आगने पण फेरवीशू बागमा सर करीशू आखरे सव मोरचा मौतने पण आववादो लागमा आ मुक्तकमा युवानेनों थन्गनाट जूसो अने साहस बेजोड होई छे। ते दर्शावियों छे। आत्मविश्वास थी थन्गनतों युवान गमे तेवी मुश्केलियोंनों सामनों करवा तैयार होई छे। जीवनमा आवनार अवरोधो थी गब्राया विना अवरोधो नेज पोताना विकासनी सीडी बनावे ते साचो युवान ते मृत्यूने पण पड़कारी सके छे। आजुसो अहीं जणावता कवी कहे छे के अमने जिन्दगीनी आगमा नाखो पण अमे आगने बागमा फेर करशूं एटलेके कप्री परिस्थितीमा पण खुमारी थी जीविशूं हारीशूं नहीं। त्यार बाद बिजा मुक्तकना कवीचे हर्षद त्रिवेदी तेमनों परिचय मिडविये हर्षद अमरुतलाल त्रिवेदीनु वतन सुरेंद्र नगर छे। तेमनों जन्म तार अवाज ताराविना तेमना कावे संग्रहू छे। सब्दानों भव तेमनों विवेचना अत्मक लेखोनु संग्रह छे। लालित्य राजेंद्र शाहना सोनेट अलंकृता नवल कथा अनेहूं तेमना संपादनों छे। हवे मुक्तक जोईये। पिंजरानु बारनु खोली ने पंखी ने कहवामा आव्यूं। हवे तों मुक्त चे पंखीये बहार निकडी ने मानस सामे जोईयूं अने पाचु पिंजरामा भराई गयूं। आ मुक्तक मा मानस विशेनों अन्य जीवस्रुस्टी नों अविश्वास नों भाव चोटदार रिते रजू कर्यों छे। मानस पिंजरानु बारनु खोली ने पंखी ने कहे चे के हवे तूं मुक्त चे। पंखीये बाहार निकडिने मानस सामे जोईयूं अने पाचु पिंजरामा भराई गयूं। अहीं पंखीनी वेदना व्यक्त थाई छे। पंखीने मानव जहात पर विश्वास न थी। मानस दंब करीने सदाचारीनी बनावट करीने अन्यने भोडवीने तेनों लाब लेचे, कपट करेचे, छेतरेचे, मानसना दंब अने डोडने खुल्लू पाड़तू आ मुक्तक चे। हवे हाईकुनी समझुती मिडवता पहला तेना कवी फिलिप क्लार्क नों परिचय मिडविये। ते पहला तेमना कावे संग्र हो छे, बारी तेमनों लगु कथा संग्र छे, रिमजिम रिमजिम रमता रमता रात पड़ी, सवारना तड़कामा तेमना बाल साहित्तेना संग्र हो छे, मॉर्निंग वॉक तेमनू हास्य व्यंगनू उस्तक चे। हवे हाईकुनी समझूती मिडविये लील ओधी ने पोढ़ियू तड़ाव जागियू पंखीनी चांचे लीलने कार्णे ज्याने के तड़ाव पोढ़ी गयू छे कशो संचार नथी जीवन्त ता नथी परन्तु एक पक्षी आवी ने चांच बोडे छे अने तड़ाव जाग उठे छे जाने तेमा सजीवता आवी जाये छे आमतु आ प्राकृतिक गटना छे व्यक्तिने चेतन वंतु बनाववा माटे पक्षीनी चांचनी जेम नानी गटना नानो प्रसंग नानी टकोर के थोडोक चचराट निमित बनता होई छे आरे ते अस्तित्व केम जागी परिचे मिडविये दिरुभाई इश्वरलाल परिखनो जन्म तारीख एकत्रीस आठ उग्णी सो तेत्रीस ना रोज विरम गाम मा थयो हतो गुजरात युनिवर्सिटी मा गुजराती विभाग मा अध्यक्ष तरीके सेवा आपी निब्रुत थया छे कंटकनी खुषबो वार्ता संग्र उगाड काव्य संग्र अंग 25 सीमा छप्पा शैलीना 25 कटाक्ष काव्यों छे आगिया तेमनो हाईकू संग्र छे रास युगमा प्रकृती निरूपण एशोध प्रबंद छे देश विदेशना कवियो विशेनो परिचय आपतू पुस्तक तेमने आपियो छे निश्कूडा नंद पदावली सात महा काव्यों पंच महा काव्यों तेमना संपादन ग्रंथो छे हवे हाईकूनी समझूती मिडविये परवत टोचे पहुँचिव वादड स्वयम गयों वेराई आ हाईकूमा उडतू वादड उँचे ने उँचे चडता परवत टोचे पहुँचे छे ने एटलू बदू हलकू थै गयों के ते भार वगर नू थै जाये छे अने वेराई जाये छे आ पंक्तीनों संदेश छे के आपणे जेम जेम भार ओचो करता जैशू तेम आपणे हडवाशनों आनंदनों अनुभव करी शकीशू जीवनमा बिन जरूरी बोज लईने शोक मैं वातावर्ण राखवू नहीं जेटली जरूरियात ओची एटला आपणे सुखी एटले व्यक्ती जेम उँचाई प्राप्त करे उच हो दो मेडवे तेम तेनामा वधु नम्रता बिजानी दरकार विशाडता उदारता त्याक भावना जिवा गुणों नों विकास थाए छे आभार